जहां देश भर में coronavirus का खतरा बढ़ता जा रहा है, वहीं madhya pradesh के indore में भी coronavirus का संक्रमण तेजी से फैलता जा रहा है। यहां दिन रात पुलिस जनता की सुरक्षा के लिए तैनात है, लेकिन अब पुलिसकर्मी भी coronavirus की चपेट में आ गए। जानकारी के अनुसार कुछ दिनों पहले ही जूनी इंदौर थाना प्रभारी Devendra Chandravanshi भी coronavirus से संक्रमित पाए गए थे, जिसके बाद उनका इलाज indore के अरविंदो हॉस्पिटल में चल रहा था। हाल ही की खबरों के अनुसार coronavirus के चलते TI देवेंद्र ने दम तोड़ दिया। उनका निधन अरविंदो हॉस्पिटल में सुबह चार बजे हुआ। इस खबर के बाद से ही पूरे पुलिस महकमे में सदमे का माहौल है। बता दें कि इससे पहले शनिवार को पंजाब के लुधियाना में Corona Positive पाए गए एसीपी अनिल कोहली की मौत हो गई थी। एसीपी कोहली अस्पताल में कई दिनों से भर्ती थे और वो वेंटिलेटर पर थे। जूनी इंदौर थाना प्रभारी Devendra Chandravanshi उन्नीस दिनों से अरविंदो हॉस्पिटल में एडमिट थे। उन्हें तीस मार्च को एडमिट किया गया। पहली रिपोर्ट पॉजिटिव थी, उसके बाद दो रिपोर्ट नेगेटिव आई। एक बार स्वास्थ्य बिगड़ा था पर फिर लगातार सुधार हुआ। दोनों तेरह और पंद्रह अप्रैल की रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद उन्हें डिस्चार्ज करने का विचार शुरू हो गया, लेकिन रात साढ़े ग्यारह बजे अचानक सांस चली और हार्ट रेट तेज हो गई। डॉक्टर विनोद भंडारी के अनुसार इन्हें पल्मोनरी एम्बोलिज्म हुआ था, जो एक तरह का हार्ट अटैक है जो नॉर्मल लोगों में भी होता है। यही उनकी डेथ का मेन कारण है, क्योंकि कोरोना तो खत्म हो चुका था और दो रिपोर्ट नेगेटिव आ गई थी, आज तक डिस्चार्ज करने वाले थे। शहीद देवेंद्र कुमार के परिजनों को पचास लाख की सहायता राशि और पत्नी सुषमा को उप निरीक्षक पद पर नियुक्ति मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने दी है और गहन दुख व्यक्त किया है। उन्होंने शोक संतप्त परिवार को प्रति संवेदना व्यक्त करते हुए सुरक्षा कवच के रूप में पचास लाख रुपए की राशि स्वीकृत करने और दिवंगत थाना प्रभारी की पत्नी को सब इंस्पेक्टर के पद पर पदस्थापना की घोषणा भी की है। indore की हमारी पुलिस टीम के कर्तव्यनिष्ठ सदस्य पूर्व थाना प्रभारी निरीक्षक देवेंद्र कुमार ने कोरोना से जंग में कर्तव्य की बलिवेदी पर अपने प्राण न्यौछावर कर दिए हैं। indore के अरविंदो अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था और हाल ही में उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई थी। ये हमारे लिए एक अच्छी खबर थी, लेकिन देर रात अचानक दो बजे उनकी मृत्यु का दुखद समाचार मिला। मैं उनके चरणों में श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। इस संकट की घड़ी में मेरे साथ पूरा प्रदेश उनके साथ खड़ा है। शोकाकुल परिवार को राज्य शासन की ओर से सुरक्षा कवच के रूप में पचास लाख की राशि व उनकी पत्नी सुषमा जी को विभाग में उप निरीक्षक के पद पर नियुक्ति दी जा रही है। ये ट्वीट मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने किया है। पुलिस अधिकारी चंद्रवंशी के Corona Positive मिलने के बाद डीजीपी विवेक जौहर indore आए थे और फिर थाने पहुंचकर उन्होंने पुलिसकर्मियों का उत्साह बढ़ाया था। एसपी सहित कई अन्य पुलिस अधिकारी रोज उनसे फोन पर बात कर स्वास्थ्य का हाल जानते रहते थे। coronavirus से संक्रमित होने वाले पुलिस अधिकारी का ये indore में पहला मामला था। इसके बाद पश्चिमी क्षेत्र के एक और पुलिस अधिकारी भी Corona Positive मिले थे, जिसके बाद उनके थाने के सभी पुलिसकर्मियों को क्वारंटाइन किया गया था। कर्तव्य निभाते हुए अपने प्राणों की आहुति देने वाले TI Devendra Chandravanshi को राजकीय सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी गई।
वहीं पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने ट्वीट कर कहा कि मैं सरकार से ये मांग करता हूं कि प्रदेश के जिन जिलों में कोरोना अभी तक नहीं पहुंचा है या जहां कोरोना संक्रमण के कम मामले हैं, वहां के पुलिस फोर्स को तत्काल कोरोना प्रभावित रेड हॉट स्पॉट जिले में पदस्थ किया जाए। उन जिलों में रोटेशन पद्धति लागू की जाए, जिससे रात दिन काम कर रही वहां की फोर्स का भार भी कम हो सके। साथ ही सरकार से ये भी मांग करता हूं कि indore के शहीद पुलिस अधिकारी को शहीद का दर्जा देकर सहायता राशि बढ़ाकर परिवार को एक करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाए। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.